Hello everybody, very good evening. स्वागत है आप सभी का neet fatafat एमसीक्यू सीरीज के अंदर। होप सो आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे और आपने होली के पर्व को बहुत बहुत अच्छे से मनाया होगा। और अब जुट जाइए, मस्ती हो चुकी है होली की, और जुट जाइए फिर से पढ़ाई के अंदर। स्वागत है आप सभी का इस सीरीज के अंदर। और आज हम लोग एक नया टॉपिक यहां पर आप लोगों के साथ में डिस्कस करेंगे, which is very very important and that is known as the cell division. So welcome everybody and, uh, kindly focus on this topic, क्योंकि इसके ऊपर कई बार जो है वो बच्चे गलतियां कर बैठते हैं और आपको मालूम होना चाहिए कि नीट जैसे रेपुटेटेड एग्जाम के अंदर एक छोटी सी गलती और एक क्वेश्चन का गलत होना भी बहुत बहुत भारी पड़ जाता है। सो सिली मिस्टेक्स नहीं करनी है, धीरे धीरे हमारे साथ में अपने कॉन्सेप्ट्स को स्ट्रॉन्ग करते रहिए and once a time will come that you will be filled with full of confidence. NEET exam को देने के लिए आपका कॉन्फिडेंस जो है वो बहुत बहुत मायने रखता है। तो बी कॉन्फिडेंट, क्वेश्चंस को करने के अंदर क्लेवरनेस होनी चाहिए और आपका कॉन्सेप्ट बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, डीप स्टडीज होनी चाहिए। यदि वो होती है तो निश्चित तौर के ऊपर आप कभी भी क्वेश्चन को गलत नहीं करेंगे and you can get 360 out of 360। और टारगेट भी यही रखना चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से कंपटीशन बढ़ रहा है, आपको अपनी सीट को ऑक्यूपाई करने के लिए अपने आप को मजबूत बनाना होगा and we are ready with you to do this thing. Alright, so we can start today lecture. स्वागत है आप एक बार सभी का। आप मुझे सुन पा रहे हैं एवरीबडी? एक बार जल्दी से थम्स अप कर दीजिए ताकि हम लोग आगे, अ, पूरा डिस्कशन शुरू कर पाए। अ, ऑडिबल है? You are able to see me and everything is okay? Okay, fine. Now we can start, uh, with the lecture. और, uh, स्वागत है आप सभी का। जितने भी जो, uh, नए हैं लोग हैं, uh, चैनल के ऊपर आ रहे हैं, उन सभी का स्वागत। एंड, uh, आज का जो टॉपिक है हमारे लाइव सेशन का वो है cell division. So let's start. आज का पहला क्वेश्चन, नाउ फर्स्ट क्वेश्चन है most active stage of cell cycle. Most active stage of cell cycle. Cell cycle तो जानते हो ना, सेल साइकिल में क्या-क्या स्टेजेस होती है? दैट इज, एक तो होती है जी वन, एस, जी टू और एम, ये स्टेजेस होती है जी वन, एस, जी टू और एम। ये जो होती है वो कौन सी होती है? इंटरफेज होती है। This is the interphase.
ये इंटरफेज है और ये वाली जो है वो क्या है, एक्टिव डिवाइडिंग फेज है। This is active dividing phase. याद रखना ये जो इंटरफेज होती है, interphase stage, though it is called as resting phase, though it is called as resting phase, लेकिन क्लास में जब हम लोग थ्योरी पढ़ाते हैं तो ये कहते हैं कि भले ही इंटरफेज रेस्टिंग फेज है, but metabolically, but metabolically it is most active stage, most active stage of cell cycle. ये सेल साइकिल की सबसे एक्टिव स्टेज है। तो most active stage, most active stage of cell cycle, cell cycle की सबसे एक्टिव स्टेज कौन है? प्रोफेज, मेटाफेज, टीलोफेज या इंटरफेज? तो आपको मालूम होना चाहिए कि सबसे जो एक्टिव स्टेज होती है, भले ही वो रेस्टिंग स्टेज है, भले ही सेल डिवाइड यहां पर कर रही है, लेकिन प्रिपरेशन की जो फेज है, जिसको कि जी वन एस और जी टू कह रहे हैं इंटरफेज, वो सबसे एक्टिव स्टेज होती है। तो हम लोग ऑप्ट करेंगे किसके ऊपर? इंटरफेज के ऊपर। क्लियर है? चलो आगे बढ़ेंगे। Which of the following method of cytokinesis is found in plant cell? मतलब which of the following is the method of cytokinesis in plant cell? मतलब साइटोकाइनेसिस बोले तो साइटोप्लाज्म डिवीजन, साइटोप्लाज्म डिवीजन, और वो भी पूछा है किसमें? प्लांट सेल के अंदर। तो आपको मालूम होना चाहिए कि प्लांट सेल के अंदर, प्लांट सेल के अंदर जो साइटोप्लाज्म का डिवीजन होता है या साइटोकाइनेसिस होता है, वो जिस मेथड से होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? सेल प्लेट मेथड कहते हैं, है ना। What we call cell plate method. और सेल प्लेट कैसे बनती है? तो मैंने एक बार पहले के लेक्चर में भी बताया था, phragmoplast, phragmoplast which is the precursor of cell plate, it is precursor of cell plate. Precursor मतलब जिससे सेल प्लेट बनती है, प्रिकर्सर ऑफ सेल प्लेट, याद रखना, प्रिकर्सर ऑफ सेल प्लेट। तो फ्रेग्मोप्लास्ट क्या है? Pieces of, pieces of ER plus Golgi vesicle, pieces of ER plus Golgi vesicles combine होकर और फ्रेग्मोप्लास्ट बनाते हैं। और फ्रेग्मोप्लास्ट से क्या बन जाता है दोस्तों? Cell plate, right. And this cell plate is important for the division of the cytoplasm in the case of the plant cell, in the case of the plant cell. और सेल प्लेट फिर क्या बना देती है? मिडिल लेमिला बना देती है।
फिर मिडिल लेमिला बना देती है और मिडिल लेमिला के दोनों तरफ प्राइमरी सेल वॉल का क्या हो जाता है, फॉर्मेशन। मिडिल लेमिला के दोनों तरफ प्राइमरी सेल वॉल का फॉर्मेशन हो जाता है। क्लियर? तो which of the following is the method of cytokinesis in plant cell? तो सेल प्लेट। और यदि यही चीज, अ, साइटोकाइनेसिस फॉर एनिमल सेल होता तो हम क्या लिख देते, cell furrow method, by furrow formation, by furrow formation. Clear है या नहीं है? हम्म, चलो अब आगे बढ़ सकते हैं। नाउ थर्ड के ऊपर आ जाते हैं, व्हाट हैपेंस इन इंटरकाइनेसिस। पहली बात तो इंटरकाइनेसिस का मतलब तुम समझते हो, what is interkinesis? Interkinesis is found between meiosis one, meiosis one और मियोसिस टू के बीच में, मियोसिस वन और मियोसिस टू के बीच में यहां पर इंटरकाइनेसिस होता है। इंटरकाइनेसिस किसके बीच में होता है? मियोसिस वन और मियोसिस टू के बीच में। तो मियोसिस वन के, अ, लास्ट में दो सेल्स बनती है, अब वो दोनों सेल्स एंटर करेगी किसमें, मियोसिस टू में, और चार सेल्स बनेगी। तो इंटरकाइनेसिस में क्या होता है, preparation occur for the next division, prepare, preparation, preparation for second meiotic division occur, preparation for second meiotic division occur, preparation for second meiotic division occur. देखो कई बच्चों ने गलतियां कर दी है, थर्ड का आंसर फोर्थ नहीं होगा। आपसे देखो कितनी बड़ी गलती की है ऋचा ने और धवेंद्र ने, कितनी बड़ी गलती आप लोगों ने कितनी बड़ी गलती की है, है ना। और कुछ लोगों को तो और कंफ्यूजन है कि थर्ड है या सेकंड है। अरे भाई we have not asked about the interphase. बेटा रेस्टिंग स्टेज जो होती है, कितनी जल्दबाजी, कितनी जल्दबाजी, सॉरी मांगो कान पकड़ के। Interphase is the resting phase, जो कि किसके बीच में होता है, माइटोसिस के अंदर होता है। माइटोसिस के अंदर, माइटोसिस के ठीक पहले, एम फेज के ठीक पहले इंटरफेज होता है। मियोसिस फर्स्ट और मियोसिस सेकंड के बीच में इंटरफेज की जगह पर इंटरकाइनेसिस होता है। Interkinesis, and interkinesis is not the resting stage, interkinesis is not the resting stage. जो रेस्टिंग स्टेज होगा वो तो इंटरफेज को कहते हैं। तो व्हाट हैपेंस इन इंटरकाइनेसिस, इंटरकाइनेसिस में क्या होता है? तो वो रेस्टिंग स्टेज के बारे में थोड़ी पूछ रहा है, वो पूछ रहा है इंटरकाइनेसिस में क्या होता है। तो इंटरकाइनेसिस एक इंटरवल है मियोसिस फर्स्ट और मियोसिस सेकंड के बीच में, और इस इंटरकाइनेसिस में प्रिपरेशन होती है सेकंड मियोटिक डिवीजन के लिए। प्रिपरेशन होती है किसके लिए? सेकंड मियोटिक डिवीजन। मतलब ये सेकंड मियोटिक डिवीजन के लिए मियोसिस फर्स्ट तो पूरा हो गया, सेकंड मियोटिक डिवीजन स्टार्ट हो उसके लिए इस फेज के अंदर क्या होती है दोस्तों, प्रिपरेशन होती है। यस और नो? गलती की ना आपने, चलो आइंदा गलती नहीं होनी चाहिए। अब division of nucleus is indirect in, division of nucleus is indirect in. देखो इनडायरेक्ट का मतलब क्या होता है? इनडायरेक्ट के अंदर क्या होता है कि डिवीजन में पहले क्या होती है, बहुत सारी इवेंट्स होती है, कैरियोकाइनेसिस, फिर साइटोकाइनेसिस वगैरह, ये सब इवेंट्स होती है। तो हमेशा दोस्तों जो division of nucleus, division of nucleus, nucleus का जो इवेंट है, न्यूक्लियस के अंदर पूरा के पूरा डिवीजन होता है, फिर उसके बाद में कहीं जाके साइटोकाइनेसिस होता है। तो पहले कैरियोकाइनेसिस वगैरह पूरा सिक्वेंशियल प्रोसेस होता है। तो division of nucleuses, division of nucleus is indirect in, indirect जो होता है वो किस में होता है? माइटोसिस में। अच्छा, और यदि क्वेश्चन जो है वो मान लीजिए कि यदि क्वेश्चन डायरेक्टली, अ, ऐसे होता तो division of nucleus is direct in, direct होता तो, डायरेक्ट होता तो आंसर क्या होता? एनीबडी ऑफ यू? डायरेक्ट होता तो आंसर क्या होता? तो एमाइटोसिस हो जाता, क्योंकि उसमें स्पिंडल फाइबर फॉर्मेशन वगैरह और कुछ भी नहीं होता है एमाइटोसिस के अंदर, and there is no spindle fibre formation, nothing, है ना। तो यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, पूरा के पूरा कैरियोकाइनेसिस में क्या होते हैं, सीक्वेंसेस होती है, प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, पूरा एक प्रोसेस होता है, सिक्वेंशियल प्रोसेस होता है। इसीलिए न्यूक्लियस का जो डिवीजन है वो इनडायरेक्ट इसलिए कहा गया है क्योंकि न्यूक्लियस का डिवीजन प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज और टीलोफेज से होते हुए होता है, ठीक है, और बाद में कहीं जाके साइटोकाइनेसिस होता है। तो division of nucleus is indirect in mitosis. Clear है, याद रखना। आगे बढ़ते हैं। How many chromosomes will be in the cell of human produced by meiosis. अब यहां पर कई सारे लोग गलतियां कर देते हैं, बहुत सारे लोग गलतियां कर देते हैं, और वो भी जल्दबाजी के अंदर। How many chromosomes will be in the cells of human, सुनना, how many chromosomes will be in the cells of human produced by meiosis, produced by meiosis. चलो पहला आंसर जिसका आएगा चैट सेक्शन के अंदर फटाफट से लिखिए, जो पहला आंसर लिखेगा और जिसका आंसर सही होगा मैं उसका नाम पुकारूंगा। यहाँ पर लाइव सेशन के अंदर मैं नाम पुकारूंगा आपका। और सोच लो आप जितनी बार मेरे मुंह से नाम पुकारवाएंगे तो आपका नाम मुझे याद हो जाएगा। पहला आंसर आया है प्रियंका प्रियदर्शनी से, Priyanka Priyadarshini Mohanty, and she is correct. Yes, the answer is 23, क्योंकि कुछ लोग सोच रहे थे कि इसका आंसर जो है वो 46 होगा, लेकिन नहीं। How many chromosomes will be in the cells of human produced by, produced by, produced by meiosis? तो वी नो वेरी वेल दोस्तों, मियोसिस क्या होता है? रिडक्शनल डिवीजन होता है। Meiosis is reductional division which reduces the number of chromosome to half. तो how many chromosomes will be there in the cells of human produced by meiosis? तो ह्यूमन सेल कैसी होती है? Two N is equal to 46, तो मियोसिस के बाद में हाफ हो जाएगा, तो n is equal to कितना हो जाएगा? 23। एन क्या हो जाएगा? 23। तो आंसर कौन सा हो गया? तो अपना थर्ड हो गया, यानी कि 23 करेक्ट है। Minimum number of meiotic divisions required to produce 62 pollen grains. 62 pollen grains. क्या क्वेश्चन पूछा है? Minimum number of meiotic division. Meiotic मतलब meiosis, don't be confused. Meiotic मतलब meiosis. Minimum number of meiotic divisions required to produce 62 pollen grains. एक चीज याद रखना, आप जानते हो microspore mother cell, you know what is microspore mother cell? आप माइक्रोस्पोर मदर सेल जो होती है वो डिप्लॉइड होती है, है ना? और one microspore mother cell, one microspore mother cell, one microspore mother cell जब डिवाइड होती है, one microspore mother cell divide होती है, you can also call it as, ये जो माइक्रोस्पोर मदर सेल है दोस्तों उसको आप पोलन मदर सेल भी कह सकते हो। और जब वन माइक्रोस्पोर मदर सेल जब डिवाइड होती है मियोसिस से, जब डिवाइड होती है मियोसिस से, तो जानते हो कितनी माइक्रोस्पोर्स बनते हैं? 4 माइक्रोस्पोर्स बनते हैं। आप चाहें तो इनको पोलन ग्रेन्स भी कह सकते हो। तो या तो ये कहोगे कि one pollen mother cell divides to form 4 pollen grains, या आप कहोगे one microspore mother cell divides to form 4 microspores. तो minimum number of the meiotic division required to produce 62 pollen grains. आपको 62 पोलन ग्रेन्स बनाने के लिए, अब देखो फिर से यहाँ पर गलतियां कर दी, दिव्यांशी ने गलती कर दी, एमजी जो है उन्होंने गलती कर दी, है ना, बहुत सारे बच्चों ने गलती कर दी, लेकिन कुछ बच्चों ने सही किया है, राइट। अभी तक भी मेरे पास में सही आंसर नहीं आया है। सिक्स्थ का आंसर मुझे अभी किसी के भी पास में से नहीं आया। कितना सिंपल क्वेश्चन है और कितनी बड़ी गलतियां कर रहे हो आप लोग, कितनी बड़ी गलतियां कर रहे हो, सोचो। सिली मिस्टेक्स नहीं करनी है दोस्तों। आंसर है 16, यानी कि सिक्स्थ का आंसर फोर्थ होना चाहिए था और आप लोगों ने गलतियां कर दी। अब आया है आंसर, प्रियंका प्रियदर्शिनी ने किया है। Minimum number of meiotic divisions required, minimum number of meiotic divisions required, minimum number of meiotic divisions required to produce 62 pollen grains. अरे यार वेरी सिंपल, 16 इंटू 4, 16 4 जा 64। एक सेल से 4 बनती है, एक सेल से 4 बनेगी, एक सेल से 4 बनेगी। तो बड़ा सिंपल सी बात है कि 16 से कितने बनेंगे, 62 पोलन ग्रेन्स। मुझे 15 कैसे करो, 15 4 जा तो 60 होंगे। ये लो, कुछ बच्चे ये कह रहे हैं कि 15 होगा तो 15 4 जा तो 60 होंगे ना। अरे भाई ज्यादा होंगे तो चलेगा, ज्यादा होंगे तो चलेगा, कम होंगे तो नहीं चलेगा, ठीक है। तो 15 डिवीजन आप लोग कह रहे हो, 15 डिवीजन तो हो ही नहीं सकता है, 15 4 जा 60। वो कह रहा है मिनिमम कितने चाहिए।
तो 15 के पास की वैल्यू कौन सी? 16, 16 फोर जा 64। कम से कम भी मुझे 62 पोलन ग्रेन्स को बनाने के लिए, 62 पोलन ग्रेन्स को बनाने के लिए कम से कम मुझे कितने डिविजन्स चाहिए? 16 डिवीजन चाहिए। एग्रीड और नॉट, एग्रीड और नॉट? गलतियां की ना, गलतियां की, गलतियां नहीं करनी है बच्चों, सिली मिस्टेक्स आप लोगों के लिए बहुत भारी पड़ेगी। आगे बढ़ते हैं। Crossing over takes place, crossing over तो समझते हो, जीन एक्सचेंज, राइट। अब तुम अच्छे तरीके से जानते हो कि मियोसिस 1 के अंदर एक स्टेज होती है प्रोफेज फर्स्ट, और प्रोफेज फर्स्ट के अंदर भी सब स्टेजेस होती है, L Z P D D, ये तो तुम जानते हो, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis, है ना, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis, right. यदि ऐसे याद नहीं हो तो हमेशा एक चीज याद रखना, लता जरा पानी दे दो, ऐसे याद रख लो, लता जरा पानी दे दो, मतलब L for leptotene, Z for zygotene, P for pachytene, D for diplotene, D for diakinesis. इस सीक्वेंस में हमेशा आप लोगों को याद रखना है। क्या याद रखना है? लता जरा पानी दे दो, ठीक है। तो क्रॉसिंग ओवर यानी कि gene exchange takes place in, crossing over takes place in zygotene, pachytene, diplotene या diakinesis. Anybody of you? Very good. Priyanka का सबसे पहला आंसर आया है मेरे पास में कि क्रॉसिंग ओवर यानी कि gene exchange takes place in, बेटा crossing over takes place in pachytene. Always remember crossing over takes place in pachytene. But याद रखना एक कॉन्सेप्ट और दे देता हूं, crossing over is visible in next stage. Crossing over is visible in, crossing over is visible in diplotene, diplotene substage, ठीक है, याद रखोगे, it is visible in diplotene substage. तो हमारा क्वेश्चन क्या था? Crossing over takes place in, तो crossing over takes place in तो पैकाइटीन। यदि कभी ऐसे क्वेश्चन पूछ ले, मान लीजिए कि crossing over, crossing over is visible in, तो crossing over is visible in तो अपने डिप्लोटीन लिखेंगे। लेकिन यदि ये पूछे crossing over takes place in तो आप कहोगे पैकाइटीन सब स्टेज। क्लियर है? चलो अब आ जाते हैं in which order cytokinesis occur in plants. You know very well cytokinesis in plants occur with the help of cell plate method. Cytokinesis occur by cell plate method. And हमेशा याद रखना cell plate is formed from जो सेल प्लेट बनती है वो हमेशा कहां से कहां पर बनती है? फ्रॉम सेंटर टू पेरीफेरी, है ना, सेंटर टू पेरीफेरी।
सेल प्लेट हमेशा कहाँ से कहाँ पर बनेगी? जैसे मान लीजिए कि ये सेल प्लेट बन रही है, तो सेल प्लेट हमेशा किधर से किधर बनेगी? सेंटर से पेरीफेरी की तरफ बनेगी। Cell plate is always form from centre to periphery. और कोई भी चीज जब सेंटर से पेरीफेरी की तरफ बनती है तो उसको अपने क्या बोलते हैं? सेंट्रीफ्यूगल डेवलपमेंट कहते हैं। इसको हम क्या कहते हैं? सेंट्रीफ्यूगल डेवलपमेंट कहते हैं, सेंट्रीफ्यूगल डेवलपमेंट कहते हैं। ऑलराइट, तो cell plate is always formed. In which order cytokinesis occur? In which order cytokinesis occur? तो cytokinesis always occur from centre to periphery. और कोई भी चीज सेंटर से पेरीफेरी में जा रही, ऐसे सेंटर से पेरीफेरी, ऐसे सेंटर टू पेरीफेरी, कोई भी चीज जो सेंटर से पेरीफेरी की तरफ जा रही है, तो सेंटर से पेरीफेरी की तरफ कोई भी चीज जाती है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? We call it as centrifugal. मेरे ख्याल से क्लियर है सभी को दोस्तों, सेंटर टू पेरीफेरी। तो एट्थ का जो आंसर है वो कौन सा हो गया? सेकंड। एवरीबडी ओके, एग्रीड? चलो अब आगे बढ़ते हैं। Which of the two events restore the normal number of chromosome in life cycle? Which of the two events, याद रखना, which of the two events restore the normal number of chromosome, normal number of chromosome in life cycle? देखिए हमारे पापा के अंदर 46 क्रोमोसोम है ना, हमारे दादा के अंदर 46 क्रोमोसोम, हमारे अंदर 46 क्रोमोसोम, आने वाली जनरेशन के अंदर 46 क्रोमोसोम। तो आखिर ये चक्कर क्या है? तो जैसे हम लोग देख लेते हैं, मान लीजिए हमारे फादर और मदर, फादर के अंदर 46 क्रोमोसोम है, मदर के अंदर 46 क्रोमोसोम है। तो जब, जब भी गैमेट्स बनते हैं फादर और मदर से तो क्या होता है? मियोसिस होता है। समझो मियोसिस होता है तो 46 का आधा कितना हुआ? 23, और इधर भी 46 का हाफ कितना हुआ? 23, 23 और 23, ये दोनों क्या हो जाएंगे? फ्यूज हो जाएंगे। तो ये तो मियोसिस हुआ। अब क्या होगा? फर्टिलाइजेशन। तो ये फर्टिलाइजेशन हुआ, फर्टिलाइजेशन में फिर से क्या बन जाएंगे? 46। तो ये 46 क्या है? टू एन नंबर है, और 23, 23 क्या थे? एन नंबर। तो two N is equal to 46, ये क्या बन गया दोस्तों? जाइगोट बन गया। अब जाइगोट से क्या बनेगा? तो जाइगोट से एम्ब्रियो, जाइगोट से क्या बनेगा? एम्ब्रियो। तो जाइगोट से जब एम्ब्रियो बनता है तो, तो माइटोसिस होता है, कोई चेंज नहीं होगा, तो two N is equal to forty six ही रहेंगे। और एम्ब्रियो से फीटस, और फीटस से क्या बनेगा? Young one. फीटस से क्या बनेगा दोस्तों? Young one. तो इधर भी 46 है और इधर भी क्या है? 46 है। तो बताओ जल्दी से, which two events, which two events, which two events restore the normal number of chromosome? तो एक तो कौन सा हो गया? मियोसिस, और दूसरा कौन सा हो गया दोस्तों? फर्टिलाइजेशन। तो the two events which restore, the two events which restore the normal number of chromosome. अच्छी बात है, सब लोग अच्छा रिस्पॉन्ड कर रहे हो।
Which of the two events restore the normal number of chromosomes in the life cycle of organisms? तो याद रखना हमेशा you are correct now, meiosis and fertilization. क्या होगा दोस्तों? Meiosis and fertilization. Number of meiosis, अब देखो number of meiosis required to produce 100 functional megaspore in angiosperm, है ना। क्या कहा मैंने? Number of meiosis required to produce, number of meiosis required to produce 100, क्या कहा? Number of, number of meiosis required to produce 100 functional megaspore in angiosperm. तो वेरी सिंपल, मेगास्पोर किससे बनते हैं? तो one megaspore, one megaspore mother cell, one megaspore mother cell जब डिवाइड करती है किससे बेटा? मियोसिस से, तो 4 मेगास्पोर्स बनते हैं, बट 3 डिजनरेट हो जाते हैं, है ना, थ्री डिजनरेट, थ्री डिजनरेट, और 1 मेगास्पोर फंक्शनल रहेगा। 1 मेगास्पोर क्या रहेगा? Functional. 1 megaspore will remain functional, एक मेगास्पोर फंक्शनल रहेगा। तो number of meiosis required to produce 100 functional megaspore. तो वेरी सिंपल, यदि हम इसको यदि अब फाइनली देखें तो 1 megaspore mother cell, 1 megaspore mother cell when divide by meiosis, तो 1 फंक्शनल मेगास्पोर इज फॉर्म्ड, क्योंकि डिजनरेटेड है उनको तो गिनेंगे ही नहीं। 1 functional megaspore formed, 1 functional megaspore formed. तो 1 megaspore mother cell, 1 megaspore mother cell divide करेगी तो 1 functional megaspore, one function, 1 megaspore mother cell के डिवाइड होने से 1 फंक्शनल मेगास्पोर बनेगा। तो बताओ जल्दी से 100 फंक्शनल मेगास्पोर बनाने के लिए कितने चाहिए? Very simple, 100। 1 megaspore mother cell divide करेगी तो फंक्शनल मेगास्पोर के, वो देखो लाइन लिख रहा है, पढ़ो क्वेश्चन में, क्वेश्चन में ही आंसर है, ठीक है। 100 फंक्शनल मेगास्पोर बना है तो एक बार डिवीजन होता है तो एक फंक्शनल मेगास्पोर बनता है, तो 100 टाइम्स डिवीजन होंगे, 100 टाइम्स डिवीजन होंगे तो कितना है? 100, अ, फंक्शनल मेगास्पोर्स बनेंगे। तो आंसर कौन सा होगा दोस्तों? यस, 10th का सेकंड, दैट इज द 100। क्लियर है? कॉन्सेप्ट क्लियर है? आगे बढ़ सकते हैं। Okay, next, match the column 1 with column 2। चलो आजकल मैच द फॉलोइंग आते हैं नीट के अंदर। पैकाइटीन, सबसे पहले यदि आपका कॉन्सेप्ट स्ट्रांग है तो 2 मिनट में आंसर आ जाएगा। अपने आंसर नहीं देखते हैं, मैच करवाते हैं। नीचे का ये, ये मेरे लिए कोई मायने नहीं रखता है, है ना। आंसर आपका तब आएगा जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है। पैकाइटीन के अंदर क्या होता है? क्रॉसिंग ओवर होता है। तो पैकाइटीन के अंदर क्रॉसिंग ओवर होता है, देखो कहीं क्रॉसिंग ओवर क्या नहीं, क्रॉसिंग ओवर तो नहीं है लेकिन जीन एक्सचेंज है। तो ये क्या होता है? जीन एक्सचेंज का ही दूसरा नाम, अभी जस्ट मैंने बताया था, जीन एक्सचेंज का ही दूसरा नाम क्या होता है? क्रॉसिंग ओवर होता है। जीन एक्सचेंज का ही दूसरा नाम क्रॉसिंग ओवर होता है। चलो जाइगोटीन, जाइगोटीन के अंदर बेटा क्या होता है? जाइगोटीन के अंदर क्या होता है? तो जाइगोटीन के अंदर सिनेप्सिस होता है। सिनेप्सिस समझते हो ना, पेयरिंग ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम्स। चलो pairing of homologous chromosomes, pairing of homologous chromosomes.
Pairing of homologous chromosomes. और क्या होता है डिप्लोटीन में, क्या होता है? तो अभी जस्ट मैंने एक क्वेश्चन करवाया था, तब मैंने बताया था कि डिप्लोटीन के अंदर कायज्मा विजिबल हो जाता है, है ना। और कायज्मा क्या होता है? Place where crossing over occur, place where crossing over occur, मतलब एक तरीके से क्रॉसिंग ओवर विजिबल हो जाती है, तो ये भी याद रखो। लेप्टोटीन के अंदर, लेप्टोटीन के अंदर क्या होता है? तो लेप्टोटीन के अंदर सिनजेसिस, सिन, सिनजेनेसिस कंडीशन होती है, यानी कि द क्रोमेटिड्स आर, uh, क्रोमेटिड्स जो है वो न्यूक्लियस की तरफ थोड़े से फोल्डेड रहते हैं। Chromatids are folded towards the, uh, I can say nucleus. तो ये बुकेट फॉर्मेशन होता है, बुकेट फॉर्मेशन होता है, है ना। और डाइकाइनेसिस में क्या होता है? डाइकाइनेसिस में क्या होता है दोस्तों? टर्मिनलाइजेशन होता है। What is terminalization? Shifting of chiasmata towards terminal end, shifting of chiasmata, shifting of chiasmata towards terminal end. तो कौन सा होगा, कौन सा होगा आंसर, कौन सा होगा? इलेवेंथ का टू। वेरी गुड मेरे प्यारे बच्चों, इलेवेंथ का टू। ये देखो मैच करवा दिया। कॉन्सेप्ट स्ट्रांग रखना है, कॉन्सेप्ट यदि आएगा तो ही आपको आगे की चीज आएगी। क्लियर है? आगे बढ़ सकता हूं मैं? चलो वेरी गुड। अच्छा, सभी ने ट्राई किया है। Next, reason of chromosomal movement in anaphase. You know very well, anaphase के अंदर क्या होता है दोस्तों? क्रोमोसोम अपोजिट पोल के ऊपर मूव करते हैं ऐसे। ये देखो, ये एनाफेज स्टेज बनाई है मैंने, और एनाफेज स्टेज के अंदर ये अपोजिट पोल्स हैं, है ना, और ये स्पिंडल फाइबर्स हैं। ये राइट। और सेंट्रोमियर के वहां पर क्या होता है? काइनेटोकोर होता है। सेंट्रोमियर के यहाँ पर काइनेटोकोर होता है, ये काइनेटोकोर होता है। और जहां से कि स्पिंडल फाइबर अटैच होते हैं, जहां पर कि स्पिंडल फाइबर्स अटैच होते हैं, जहां पर कि स्पिंडल फाइबर्स, राइट, जहां पर कि स्पिंडल फाइबर्स जो रहते हैं वो क्या रहते हैं? अटैच रहते हैं, ठीक है। और, आ, ये जो है काइनेटोकोर के अलावा ये, ये क्या चीज़ है? स्पिंडल फाइबर्स है। These are spindle fibres. ये क्या है दोस्तों? स्पिंडल फाइबर्स है। These are spindle fibres. Clear है? So now reason of chromosomal movement in anaphase, reason of chromosomal movement, हाँ जी, astral rays, astral rays, centrioles, kinetochore या स्पिंडल फाइबर्स। काइनेटोकोर्स जानते हो ना, है ना? काइनेटोकोर्स क्या होते हैं? Protein disc found on centromere, protein disc found on सेंट्रोमियर। जैसे कोई भी क्रोमोसोम होता है ना, ये, ये, ये क्रोमोसोम है, तो ये यहाँ पर ये प्रोटीन डिस्क होती है ऐसे, इसको अपने क्या बोलते हैं? काइनेटोकोर कहते हैं। तो क्या होना चाहिए आंसर, क्या होना चाहिए? Yes, anybody of you? Dinesh, Richa, okay. Kinetochore and spindle fibres. Kinetochore और स्पिंडल फाइबर्स दोनों जो है वो क्या करते हैं, क्रोमोसोमल मूवमेंट जो हो रहा है एनाफेज स्टेज के अंदर, ये जो फिगर है वो क्या है, एनाफेज स्टेज का है। तो एनाफेज स्टेज के अंदर, एनाफेज स्टेज के अंदर जो क्रोमोसोम का मूवमेंट हो रहा है, एनाफेज स्टेज के अंदर जो क्रोमोसोम का मूवमेंट हो रहा है वो काइनेटोकोर और स्पिंडल फाइबर्स की मदद से हो रहा है, क्योंकि काइनेटोकोर से तो आकर स्पिंडल फाइबर्स अटैच होंगे और फिर स्पिंडल फाइबर जो है वो क्रोमोसोम्स को कहाँ पर लेके जाएंगे, अपोजिट पोल्स के ऊपर लेके जाएंगे। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। Nuclear envelope reappears. Nuclear envelope का मतलब है न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। तो आप इतना तो जानते हो कि जब माइटोसिस होता है तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर कब होती है? एनएम मतलब न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर कब होती है दोस्तों? डिसअपियर होती है प्रोफेज के अंदर। और आप ये भी जानते हो कि telophase is opposite of prophase, telophase is opposite of prophase, telophase is opposite of prophase. तो न्यूक्लियर एनवेलप रीअपियर, रीअपियर कब होगी? तो डिसअपियर तो प्रोफेज के अंदर हुई, तो रीअपियर कब होती है? उसकी अपोजिट स्टेज के अंदर। रीअपियर होती है अपोजिट स्टेज के अंदर, और वो कौन सी है दोस्तों? टीलोफेज। वो कौन सी होती है? टीलोफेज। देखो गलती कर दी। थर्टींथ का आंसर क्या होना चाहिए? फोर। डिसअपियर किस में होगी? प्रोफेज के अंदर। रीअपियर किस में होगी दोस्तों? टीलोफेज के अंदर, है ना। क्वेश्चन को पढ़ लेना अच्छे से। अभी आ जाते हैं next one, slipping of chiasmata towards the, slipping of chiasmata, slipping of chiasmata towards the ends of the bivalent is called. Slipping of the chiasmata towards the ends, है ना। स्लिपिंग का मतलब होता है, आप यूं भी कह सकते हो shifting of chiasmata point, shifting of chiasmata point towards ends, towards ends is called, जानते हो क्या कहते हैं उसको? इसको हम बोलते हैं टर्मिनलाइजेशन।
और टर्मिनलाइजेशन कहाँ कंप्लीट होता है बेटा? टर्मिनलाइजेशन कहाँ कंप्लीट होता है? डायकाइनेसिस में। Terminalization is completed in diakinesis. Terminalization कहाँ पर कंप्लीट होता है? डायकाइनेसिस, अ, में कंप्लीट होता है। तो डायकाइनेसिस तो पूछा नहीं था ना, वो पूछ रहा है slipping of the chiasmata point, shifting of the chiasmata point towards the end. तो हम जानते हैं टर्मिनलाइजेशन की डेफिनेशन क्या होती है। टर्मिनलाइजेशन की डेफिनेशन होती है that is shifting of the chiasmata point towards the terminal end is called as what? The terminalization. क्या कहते हैं इसको दोस्तों? टर्मिनलाइजेशन। एवरीबॉडी, जितने भी लेट कमर्स हैं और नमस्ते, वेरी गुड इवनिंग, और टाइमली आइए। कल की क्लास भी हम लोग शाम को छः बजे ही लेने वाले हैं, ठीक है। और कल हम लोग नेक्स्ट जो वीक का स्केड्यूल है वो पूरा आपको कल ही देंगे। ट्वेंटी सेवन तक का तो दे रखा था आपको, है ना, ट्वेंटी सेवेंथ मार्च तक का तो दे रखा था। अब ट्वेंटी सेवेंथ के बाद का जो स्केड्यूल है पूरा वो हम लोग आपको कल शाम को देंगे। तो be ready for the next week also, क्योंकि नेक्स्ट वीक के अंदर आपकी ट्वेल्थ क्लास चालू होगी। तो मैं चेक करूंगा कि आपकी प्रिपरेशन जो है वो ट्वेल्थ क्लास के टॉपिक्स की कैसी है, जैसे इकोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, है ना, रिप्रोडक्शन वाले जो यूनिट्स है, जेनेटिक्स, मॉलिक्यूलर biology, तो उन सबको हम लोग टेस्ट करेंगे। तो be ready for that one. तो shifting of the chiasmata points towards the end is called as terminalization. तो फोर्टीन का आंसर कौन सा हो गया दोस्तों? फर्स्ट। नेक्स्ट आ जाते हैं, which division maintain genetic similarity. देखो जेनेटिक सिमिलरिटी का मतलब है यहाँ पर स्टेबिलिटी से है। जेनेटिक सिमिलरिटी, क्योंकि आपको मालूम है कि जेनेटिक सिमिलरिटी का मतलब है क्रोमोसोम नंबर वगैरह कुछ भी चेंज नहीं होंगे। जेनेटिक स्टेबिलिटी की बात हो रही है, जेनेटिक स्टेबिलिटी की बात हो रही है। तो which division maintains genetic stability दोस्तों कौन बताएगा? Which division maintains genetic similarity? Mitosis, meiosis, amitosis या रिडक्शन डिवीजन। तो देखो ये दोनों तो सेम है, ये दोनों तो सेम है, और आपको मालूम है कि मियोसिस के अंदर क्रॉसिंग ओवर होता है, राइट। मियोसिस के अंदर, मियोसिस का ही दूसरा नाम क्या है? रिडक्शन डिवीजन है। तो मियोसिस के अंदर तो क्रॉसिंग ओवर होता है, एंड क्रॉसिंग ओवर के अंदर क्या प्रोड्यूस होते हैं? वेरिएशंस। तो जेनेटिक स्टेबिलिटी का तो सवाल ही नहीं उठता है, जेनेटिक स्टेबिलिटी का तो सवाल ही नहीं उठता है, ठीक है। ए माइटोसिस, ए माइटोसिस या mitosis, which division maintains genetic similarity. अब बहुत क्लोज आप लोगों को आ, आंसर देना पड़ेगा, which division maintain genetic stability, anybody of you. Third होगा या फर्स्ट होगा? यस बताइए।
थर्ड होगा या फर्स्ट होगा? देखो amitosis occurs in very few organisms. हम लोग इस तरीके के क्वेश्चंस के अंदर मास के अंदर कौन सा होता है, ग्रुप कौन से सबसे ज्यादा कौन सा होता है? एमाइटोसिस इज एक्सेप्शनल केस, उसको छोड़ दीजिए। बाकी माइटोसिस को तुम काउंट करोगे तो mitosis is meant for genetic stability, है ना। Genetic stability is maintain by, जानते हो माइटोसिस की डेफिनेशन क्या होती है? माइटोसिस की डेफिनेशन होती है it is a type of division in which one parent cell divides into two daughter cells and the two daughter cells which are produced are qualitatively as well as quantitatively similar to the parent cell. वापस से बोल रहा हूँ, mitosis is a type of cell division in which the parent cell, in which the parent cell divides into two daughter cells. Parent cells divides into two daughter cells and the two daughter cells which are produced are qualitatively as well as quantitatively similar to the parent cell. Clear है? तो ये चीज़ भी ध्यान रखनी। Which division maintains genetic stability यानी कि सिमिलरिटी, तो माइटोसिस को हम लोग ऑप्ट करेंगे। Yes, mitosis is correct one. चलो, meiosis takes place in, meiosis takes place in. अब मियोसिस किस में होता है? एपिकल मेरिस्टेम में, इंटरकैलरी मेरिस्टेम में, वेजिटेटिव सेल्स के अंदर या रिप्रोडक्टिव सेल्स के अंदर। क्वेश्चन सिंपल है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है एंड मैनी टाइम्स ये एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। It is important for the exams. ठीक है, तो मियोसिस टेक्स प्लेस इन, तो meiosis takes place in always remember reproductive cells. यदि ये रिप्रोडक्टिव सेल नहीं दे रखा होता तो वहां पर हो सकता था कि आपको जर्म सेल्स दे रखा होगा। क्या दे रखा होगा? जर्म सेल्स भी दे रखा हो सकता है। तो मियोसिस टेक्स प्लेस इन बेटा, meiosis takes place in germ cells. Clear है? Meiosis takes place in germ cells. Clear? अरे आगे बढ़ सकते हैं। चलो, बाकी सब कहाँ है? जो बाकी सबके जवाब नहीं आ रहे हैं, है ना, बाकी सब भी जवाब दीजिए। You have to answer it, interact कीजिए मेरे साथ में तो आप लोगों को मजा आने वाला है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Most fastest type of cell division, fastest type of cell division, यहाँ पर, यहाँ पर भी बहुत क्लोज ऑप्शन है, बहुत बहुत क्लोज ऑप्शन है और कई बच्चे यहाँ पर गलती कर देते हैं। Name the fastest type of cell division, fastest type of cell division. अच्छा चलो मैं चॉइसेस दे देता हूँ, माइटोसिस और एमाइटोसिस में से कोई एक आंसर है। Fastest type of cell division और जस्टिफिकेशन के साथ में दोगे, जिसका सबसे पहला आंसर आएगा मैं उसका नाम पुकारूंगा, ठीक है, और मैं नाम पुकारूंगा तो वो मुझे नाम याद हो जाएगा। यस, सेवनटीन्थ का फोर्थ तो हो नहीं सकता रिचा। थर्ड अशोक यादव, क्या अशोक बता सकते हो कि थर्ड क्यों होगा आंसर? बाकी सब तो अलग आंसर कह रहे हैं। अशोक यादव ने हमें आंसर दिया है कि थर्ड होना चाहिए सर ए माइटोसिस, और भानु प्रताप भी हमसे कह रहे हैं कि आंसर जो है वो थर्ड होना चाहिए। निधि भी कह रही है कि थर्ड होना चाहिए, है ना, और यस शानू भी कह रही है कि ए माइटोसिस होना चाहिए। एनीबडी ऑफ यू?
Hmm, yes yes yes, amitosis क्यों? अच्छा क्यों? चलो माइटोसिस और एमाइटोसिस दोनों ही फास्ट टाइप के डिवीजन है, लेकिन जो ज़्यादा फास्ट है वो कौन सा है बेटा? ज़्यादा कौन सा है? एमाइटोसिस। क्यों? बड़ा सिंपल सा है। माइटोसिस कैसा है बेटा? इनडायरेक्ट डिवीजन है, ये इनडायरेक्ट डिवीजन है। माइटोसिस कैसा है? इनडायरेक्ट डिवीजन है। इनडायरेक्ट आज ही तो बताया था, जिसमें कि कैरियोकाइनेसिस के अंदर बहुत सारे फेजेस होते हैं, यानी कि प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज, बहुत लंबा है, ग्रोथ फेज वगैरह सब कुछ होते हैं। एमाइटोसिस जो है वो बेटा कैसा है? डायरेक्ट डिवीजन है, तो इसमें सेल्स मल्टीपल नंबर के अंदर बन जाती है। देखो एमाइटोसिस कैसा होता है, ये ऐसे, ये न्यूक्लियस है, है ना, तो सबसे पहले न्यूक्लियस ऐसे डिवाइड करने की कोशिश करेगा, फिर साइटोप्लाज्म भी डिवाइड होने की कोशिश करेगा, इतनी देर के अंदर न्यूक्लियस डिवाइड हो जाएगा, फिर ये फरो बिल्कुल पास में आ जाएगी ऐसे, और अल्टीमेटली दो सेल्स बन जाएगी। कितना सिंपल और कितना फास्ट टाइप का डिवीजन है, कितना सिंपल और कितना फास्ट टाइप का डिवीजन है। तो सेवनटीन्थ का जो हमारा आंसर है, सेवनटीन्थ का जो हमारा आंसर है, यस सही बता रहे हो कि अशोक कह रहे हैं कि डायरेक्ट टाइप का division, no spindle formation, no spindle formation, एक तो कोई स्पिंडल फॉर्मेशन नहीं है, और दूसरा नो पी एम ए टी, कोई प्रोफेज नहीं, कोई मेटाफेज नहीं, कोई एनाफेज नहीं, कोई टीलोफेज नहीं। जबकि यहाँ पर प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज, टीलोफेज सब चल रही थी, तो इट विल टेक टाइम। बात समझ में आ रही है? माइटोसिस के अंदर टाइम लगेगा और एमाइटोसिस के अंदर जो है वो टाइम नहीं लगेगा। इट्स अ डायरेक्ट डिवीजन, तो बहुत फास्ट टाइप का डिवीजन होगा, है ना। हाँ, जैसे कि बाइनरी फिशन वगैरह और, ठीक है, आया या नहीं आया? आया। तो इस तरीके के क्वेश्चंस के अंदर कभी भी गलती जल्दबाजी के अंदर नहीं करनी है। ज़्यादातर बच्चे माइटोसिस लिख के आते हैं, उनको लगता है कि यार क्योंकि हम लोग जब क्लास में पढ़ाते हैं तो ये पढ़ाते हैं which type of the division is fast, mitosis या मियोसिस, तो बच्चे को हम बताते हैं कि हाँ भाई माइटोसिस फास्ट होता है, लेकिन यहाँ पर कितना क्लोज उसने दिया, माइटोसिस और एमाइटोसिस के लिए पूछ लिया, तो माइटोसिस और एमाइटोसिस में definitely amitosis is little bit faster than the, uh, mitosis. Bouquet stage, गुलदस्ते जैसी स्टेज, बुके होता है ना वैसी stage, occur in which stage of prophase first. तो प्रोफेज फर्स्ट में हर एक स्टेप जो होती है L Z P D D, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene, diakinesis, उसमें हर एक स्टेज की अपने एक स्पेशल फीचर होता है। Bouquet stage, bouquet stage is the special feature of, yes it is the special feature of leptotene. Leptotene के अंदर बुकेट स्टेज बनती है, that is very very important, है ना, कभी भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो bouquet stage occur in which stage of prophase first, तो लेप्टोटीन आप लोगों को याद रखना है।
Next, the synaptonemal complex appears. Synaptonemal complex को हम क्या बोलते हैं? SC complex. तो सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स कहाँ पर अपीयर होता है? तो पहली बात तो सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स जो है वो जाइगोटीन में बनता है and it persist up to pachytene sub stage. ये जाइगोटीन के अंदर बनता है but it persist up to the pachytene sub stage. तो synaptonemal complex occur between homologous chromosomes, yes, homologous chromosome के बीच में ही बनता है इस तरीके से। यहाँ पर इन क्रोमोसोम्स के बीच में एससी कॉम्प्लेक्स बनता है, एससी कॉम्प्लेक्स, एससी कॉम्प्लेक्स। चलो ये ओके, जाइगोटिन स्टेज में बनता है, ऑफकोर्स जाइगोटिन स्टेज के अंदर बनता है। It is composed of DNA and protein. हाँ, synaptonemal complex is made of DNA and protein. Protein कौन सा होता है? यूबिक्यूटिन। यदि किसी को नहीं मालूम हो तो ये जरूर भी एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, जरूर याद रखिए कि सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स में जो प्रोटीन होता है, सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स के अंदर जो प्रोटीन होता है उसको हम क्या बोलते हैं? यूबिक्यूटिन कहते हैं। ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, कुछ लोगों को शायद नहीं मालूम होगी तो जरूर नोट कर लेना। और ऑल ऑफ द अबव, तो सिनेप्टोनिमल कॉम्प्लेक्स के लिए सबसे बेटर जो ऑप्शन लगता है मुझे, and that is known as the all of the above. Interzonal fibre occurs between, देखिए तीन तरीके के स्पिंडल फाइबर्स होते हैं। स्पिंडल फाइबर्स जो होते हैं वो तीन तरीके के होते हैं। एक जो होते हैं क्रोमोसोमल फाइबर, क्रोमोसोमल फाइबर है ना, जिनको कि हम क्या बोलते हैं, डिसकंटिन्यूअस फाइबर्स कहते हैं, डिसकंटिन्यूअस स्पिंडल फाइबर, बिकॉज ये पोल टू सेंट्रोमियर होते हैं। ये कहाँ पर होते हैं? पोल टू सेंट्रोमियर। और दूसरे जो होते हैं वो कौन से होते हैं? Continuous spindle fibre, continuous spindle fibre. Continuous spindle fibre कहाँ से कहाँ पर होते हैं? तो that is pole to pole, है ना। और ये तो मेटाफेज स्टेज में ही बन जाते हैं, ये दोनों तो मेटाफेज स्टेज में ही बन जाते हैं। ये, ये किसमें बनेंगे? मेटाफेज स्टेज में ही बन जाते हैं, मेटाफेज स्टेज में ही बन जाते हैं। लेकिन जो एक और होता है इंटरजोनल फाइबर, इंटरजोनल फाइबर, ये इंटरजोनल फाइबर बेटा स्पेशली एनाफेज के अंदर बनते हैं, याद रखना। कभी भी दूसरा तरीके का कोई क्वेश्चन आए तो भी याद रखो, स्पिंडल फाइबर्स तीन तरीके के होते हैं, continuous, discontinuous and interzonal fibres. Continuous and discontinuous spindle fibre जो होते हैं वो बन जाते हैं किसके अंदर? मेटाफेज के अंदर। लेकिन जो इंटरजोनल फाइबर्स होते हैं वो किसमें बनते हैं? तो interzonal fibres are formed always in anaphase. ये देखो, ये रहा इंटरजोनल फाइबर्स किसमें बनते हैं दोस्तों? They are formed in, come on, किसमें बनेंगे? तो they are formed in anaphase, याद रखोगे।
Next, in anaphase one, very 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 important, कई बच्चे गलतियां कर देते हैं इन क्वेश्चंस में। एनाफेज वन और एनाफेज टू के ऊपर क्वेश्चन आते हैं, एनाफेज वन और एनाफेज टू के ऊपर क्वेश्चन आते हैं और बच्चे यहाँ पर ही गलतियां करते हैं। In anaphase one each chromosome is composed of one chromatid, two chromatid, four chromatid या many chromatid. Anaphase one, anaphase one, twenty one question का कौन जवाब देगा? कम ऑन, जो जवाब देगा उसको मेरी ओर से फाइव स्टार्स। फाइव स्टार वो वाली नहीं हो, खाने वाली नहीं, वो तो तुम उदयपुर आओगे मेरे यहाँ पर राजस्थान में तब अपने फाइव स्टार खाएंगे। हाँ जी, five stars from my side जो इसका आंसर देगा। पहला आंसर है ना, फर्स्ट आंसर फोर क्रोमेटिड। शानू कह रही है फोर क्रोमेटिड, ट्वेंटी फर्स्ट का आंसर। और धवेंद्र कह रहे हैं वन, अशोक यादव कह रहे हैं कि टू क्रोमेटिड, टू क्रोमेटिड। और कोई? दिनेश कह रहे हैं वन। जस्टिफिकेशन के साथ में कोई आंसर देगा इसका? अलॉन्ग विद जस्टिफिकेशन। निधि कह रही है फोर क्रोमेटिड, नो। विद्यापति कह रहे हैं कि ट्वेंटी वन का टू होना चाहिए। एमजी क्लासेस कह रहे हैं ट्वेंटी वन का वन होना चाहिए, नो। जिन लोगों ने भी सबसे पहला जो करेक्ट आंसर दिया है विद्या अशोक ने और विद्यापति ने दिया है टू क्रोमेटिड। अरे यार वेरी सिंपल, एक बात बताओ, जाइगोटीन स्टेज के अंदर, जाइगोटीन स्टेज के अंदर बाइवेलेंट बन जाता है। जाइगोटीन स्टेज किसकी है? प्रोफेज की स्टेज है, प्रोफेज वन की, ठीक है। बाइवेलेंट बन जाता है। बाइवेलेंट का मतलब क्या होता है? टेट्राड, ठीक है। बाइवेलेंट का मतलब क्या होता है? टेट्राड। तो लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकेटिन, डिप्लोटीन और डाइकाइनेसिस, ठीक है। पैकेटिन के अंदर क्रॉसिंग ओवर वगैरह वो सब कुछ हो जाता है, ठीक है। और एनाफेज फर्स्ट के अंदर याद रखो, एनाफेज फर्स्ट के अंदर सेंट्रोमियर तो डिवाइड होता ही नहीं है, सेंट्रोमियर डज नॉट डिवाइड। देखो ध्यान से सुना, डज नॉट डिवाइड, सेंट्रोमियर तो डिवाइड करता ही नहीं है। तो फिर कौन जाते हैं पोल्स पे, कौन जाते हैं? तो dyad moves at poles, dyad moves at poles. तो डायड का मतलब क्या हुआ? बाइवेलेंट बना हुआ है टेट्राड से। समझो जस्टिफिकेशन के साथ में चीजें बहुत आसान है, आप यदि कॉन्सेप्ट को डीपली पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। तो क्या होगा, एनाफेज के अंदर, एनाफेज के अंदर सेंट्रोमियर तो बेटा डिवाइड ही नहीं हुआ, सेंट्रोमियर तो डिवाइड ही नहीं हुआ, तो फिर कौन गया पोल्स के ऊपर, कौन गया? डायड। ये बाइवेलेंट का मतलब होता है टेट्राड, तो एक, एक इधर और एक इधर, सेंट्रोमियर तो डिवाइड ही नहीं हुआ ना, एक डायड इधर गया, एक डायड इधर गया। व्हाट इज डायड? डायड के अंदर कितने होंगे? टू क्रोमेटिड्स होंगे। तो आंसर अपना कौन सा हो गया? टू क्रोमेटिड्स होंगे, तो आंसर अपना सेकंड हो गया। तो ट्वेंटी फर्स्ट का आंसर कौन सा हो गया? ट्वेंटी फर्स्ट का आंसर कौन सा हो गया दोस्तों? सेकंड हो गया। क्लियर है? मेरे ख्याल से क्लियर है, जस्टिफाइड है बेटा। समझ में आया या नहीं आया? समझ में आया? वेरी गुड। अशोक का पहला आंसर था, अशोक गुड गोइंग, अच्छी बात है, ऐसे ही बने रहिए। Gap between division first division phase, gap between division phase ये लिख लेते हैं, जी वन एस जी टू और एम, और एम के बाद में वापस क्या होता है? जी वन ही होता है, तो ये वाला। तो gap between division phase, division phase and start of DNA replication, तो ये वाला, ये डीएनए रेप्लिकेशन का फेज है। तो गैप बिटवीन डिवीजन फेज, ये डिवीजन फेज है, ये डिवीजन फेज है। Gap between division phase and start of DNA replication, DNA replication कहाँ स्टार्ट होता है? एस फेज के अंदर। तो इन दोनों के बीच का गैप कौन सा हुआ? ये वाला। इन दोनों के बीच का गैप कौन सा हुआ बेटा? ये वाला। इन दोनों के बीच का जो गैप है वो कौन सा हुआ? ये वाला। क्लियर है क्या? देखो इसको, come on fast. Yes got it, agreed. तो कौन सा होगा ट्वेंटी सेकेंड का आंसर कौन सा होगा? फर्स्ट। वेरी सिंपल। जीवन ये क्या है? डिवीजन फेज है। ये कौन सा है? डिवीजन फेज है। और ये कौन सा है? सिंथेसिस फेज है। इन दोनों के बीच में कौन सा होगा? जीवन। तो हमारा आंसर कौन सा हो गया? ट्वेंटी सेकेंड का फर्स्ट हो गया, ट्वेंटी सेकेंड का फर्स्ट। क्लियर है? चलो अब आगे बढ़ते हैं। In meiosis, very very important, very important, बहुत बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया है। In meiosis division of centromere occurs during, पूरे मियोसिस में, इन एंटायर मियोसिस, याद रखना, in entire meiosis division of centromere, division of centromere occur in anaphase 2, क्योंकि एनाफेज 1 के अंदर तो कभी भी सेंट्रोमियर डिवाइड ही नहीं करता है, तो सेंट्रोमियर डिवाइड करता है कि बेटा किसमें? तो एनाफेज 2 के अंदर। Always remember in meiosis division of centromeres occur during, right, in meiosis division of centromere occur during anaphase 2। Clear है? मेरे ख्याल से क्लियर है सभी को। ओके, 23 का answer clear. In meiosis nuclear membrane.
And nucleolus disappear during, disappear during. तो मैंने क्या सिखाया था बेटा, मियोसिस वन के अंदर, मियोसिस वन के अंदर एक स्टेज होती है कौन सी, प्रोफेज वन, और प्रोफेज वन के अंदर five sub stage L Z P D D, है ना। तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है न्यूक्लियस डिसअपियर। तो मैंने क्या सिखाया था बेटा, L Z P D D, Lata जरा पानी दे दो, लता जरा पानी दे दो, ऐसे याद रखना है। That is leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis. तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है न्यूक्लियस किसमें डिसअपियर होगी, तो लास्ट सब स्टेज के अंदर, और वो कौन सी है, L Z P D D में, ये कौन सी है, डायकाइनेसिस। तो बता दो जल्दी से मियोसिस की वो कौन सी स्टेज है जिसमें कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और न्यूक्लियोलस डिसअपियर हो जाएगी, तो बेटा कौन सी है, डायकाइनेसिस है। आर यू गेटिंग? अरे मज़ा आ रहा है, अच्छा लग रहा है, क्वेश्चंस करना अच्छा लग रहा है। यदि अच्छा लग रहा है तो एक बार जल्दी से थम्स अप करो fast. It is a great motivation for the teacher also. Teacher के लिए क्या है, टी-, टीचर को मोटिवेशन कहाँ मिलेगा, बच्चों को मोटिवेशन मिलता है, टीचर पूरे दिन मोटिवेशन देता रहता है बच्चों को, तो टीचर को मोटिवेशन कहाँ से मिलेगा कि आपको समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है। समझ में आ रहा है तो मुझे मालूम तो पड़ना चाहिए। तुम अलग-अलग जगह से हो, है ना, कोई वेस्ट बंगाल से देख रहा है अभी, कोई अलग जगह से देख रहा है, कोई कहाँ से देख रहा है, कोई नेपाल से देख रहा है, कोई पाकिस्तान से देख रहा है, है ना, तो मुझे कैसे मालूम पड़ेगा। Okay, yes yes yes, got it Dinesh, Richa, right. तो इंटरेक्ट करके पढ़ो, मजा आएगा। In meiosis nuclear membrane and nucleolus disappear during diakinesis बेटा, ठीक है। Okay, next, spindle fibres extend from pole to kinetochore. ऐसे स्पिंडल फाइबर्स, चलो एक काम करते हैं, एनाफेज बनाते हैं, एक एनाफेज स्टेज बनाते हैं। तो एनाफेज स्टेज में क्या होता है, ये ऐसे ऐसी स्टेज दिखती है, है ना, ये पोल्स बना दिए, ये स्पिंडल फाइबर्स बना दिए। Now spindle fibres which extend from pole to centromere. Pole to centromere कौन से होते हैं, तो याद रखो पोल टू काइनेटोकोर। काइनेटोकोर क्या होता है, प्रोटीन डिस्क होती है जो किसके चारों तरफ होती है, सेंट्रोमियर के वहां पर होती है। तो आप ये भी कह सकते हो कि ऐसे स्पिंडल फाइबर जो पोल टू काइनेटोकोर होते हैं, तो पोल टू काइनेटोकोर कौन से वाले हैं, ये वाले, ये वाले, ये पोल टू काइनेटोकोर, ये यहाँ पर काइनेटोकोर है और यहाँ पर ये क्या है, पोल है। तो pole to kinetochore, pole to kinetochore जो होते हैं वो कौन से होते हैं, discontinuous spindle fibres, discontinuous spindle fibres. बेटा डिसकंटिन्यूअस स्पिंडल फाइबर्स का ही दूसरा नाम है क्रोमोसोमल फाइबर्स, क्रोमोसोमल फाइबर्स।
तो अब आप देख लो कि अपने कहाँ पर है। तो spindle fibres which extend from pole to kinetochore, pole to kinetochore जो है वो कौन से क्रोमोसोमल फाइबर्स है। मेरे ख्याल से एग्रीड है, एग्रीड सभी को, हाँ या ना दोस्तों? वेरी गुड, चलो अच्छी बात है। 25 का आंसर एंड गुड गोइंग, अच्छी बात है। Separation of homologous chromosome during anaphase 1, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, कई लोग इसको गलती करके आते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट। ये एक एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था, separation of homologous chromosome during anaphase 1। Anaphase 1 के अंदर सेंट्रोमियर तो डिवाइड नहीं करता है, only dyad moves towards the opposite poles, that you know, only the dyad moves towards the opposite poles, तो सेंट्रोमियर नेवर डिवाइड्स। तो separation of homologous chromosome during the anaphase 1, anaphase 1 के अंदर जो ये सेपरेशन हो रहा है उस सेपरेशन को तुम क्या कहोगे? Separation of homologous chromosome during anaphase 1, synapsis, separation is the pairing, ये, uh, synapsis is the pairing of homologous chromosome, तो पहला तो हो नहीं सकता है। नॉन डिसजंक्शन, नॉन डिसजंक्शन मतलब, uh, chromosomes are not able to separate, chromosome not able to separate, chromosome not able to separate, वो नॉन डिसजंक्शन हुआ। तो ये तो सेपरेशन कह रहा है, ये तो सेपरेशन कह रहा है, तो ये भी नहीं होगा। क्रॉसिंग ओवर, क्रॉसिंग ओवर क्या होता है? It is gene exchange basically, है ना, exchange of homologous chromosome between non sister chromatids of homologous chromosome, है ना, non sister chromatids of homologous chromosome. और सेपरेशन ऑफ होमोलोगस क्रोमोसोम को हम क्या बोलते हैं? यहाँ पर सेपरेट नहीं हो पा रहे, सेपरेट होंगे तो क्या कहेंगे? डिसजंक्शन। सेपरेट होंगे तो क्या कहेंगे? डिसजंक्शन कहेंगे। तो 26 का आंसर कौन सा है बेटा? गुड गुड गुड, अच्छी बात है, बहुत सारे आंसर आए हैं मेरे पास में, डिसजंक्शन, गुड। अब आ जाते हैं इन माइटोसिस, ये भी वेरी इंपॉर्टेंट। पहले से बता देता हूँ कि बहुत सारे बच्चे जो है वो इसमें गलतियाँ करते हैं, बहुत सारे बच्चे इन क्वेश्चंस में गलतियाँ करते हैं। In mitosis splitting of chromatids up to centromere takes place in, वो कौन सी स्टेज है माइटोसिस की जिसमें splitting of chromatids occur up to centromere, मतलब ऐसे ये, ये स्प्लिटिंग सेंट्रोमियर तक हो जाती है, ऐसे ये देख रहे हो, ये, ये स्प्लिटिंग सेंट्रोमियर तक हो जाती है। क्रोमोसोम की जो स्प्लिटिंग हो रही है दोस्तों वो कहाँ तक हो रही है? सेंट्रोमियर तक हो रही है। तो in mitosis splitting of chromatids up to centromere takes place in, come on, कौन बताएगा? गलत, जल्दबाजी नहीं करनी है, गलत हो जाएगा। रिचा का भी गलत, धवेंद्र का भी गलत, सबका गलत है आंसर, नहीं गलत। एनीबडी?
नहीं, मैं बताऊं आपको, in mitosis splitting of chromatids up to centromere takes place in metaphase, क्योंकि ये क्रोमोसोम को देखते ही आपको समझ में आ जाना चाहिए था। ये देखो, ये, ये क्रोमोसोम, ये ऐसा क्रोमोसोम आपको कहाँ देखने को मिलता है? तो प्रोफेज के अंदर तो क्रोमोसोम इतने क्लियर थोड़ी होते हैं, प्रोफेज के बाद में मेटाफेज में आते हैं। तो मेटाफेज में क्या होता है, the chromosome is splitted completely, ये यहाँ तक स्प्लिटिंग हो जाती है, ये देखो सेंट्रोमियर तक स्प्लिटिंग हो जाती है। तो ये कौन सा है? मेटाफेजिक क्रोमोसोम है, मेटाफेजिक क्रोमोसोम है। ये कौन सा है भाई? मेटाफेजिक क्रोमोसोम है। This is a metaphasic chromosome. Yes, the answer is second. हाँ, आप सही बोल रहे हो। In which stage of cell division the chromosomes are most condensed? ये तो सिंपल आंसर है, ये तो, ये तो आना चाहिए आपको, इंपॉर्टेंट है, कई सारे एग्जाम्स में पूछा गया है। क्रोमोसोम्स आर मोस्ट कंडेंस्ड किसमें होते हैं? Most condensed in which stage of cell division the chromosomes are most condensed, मतलब सबसे ज़्यादा थिक, सबसे ज़्यादा कंडेंस्ड, सबसे ज़्यादा क्लियर जो होंगे वो किसमें होंगे? एनीबडी ऑफ यू, सबसे ज़्यादा क्लियर वगैरह किसमें? In which stage of cell division the chromosomes are most condensed? 27, 28 का आंसर कोई भी नहीं, अभी तक कोई भी नहीं। हाँ जी, anybody of you, in which stage of cell division the chromosomes are most condensed? बेटा सबसे ज़्यादा जो कंडेंस्ड क्रोमोसोम होते हैं वो किसमें होते हैं? मेटाफेज के अंदर होते हैं। The most clear and the most condensed form of the chromosomes are found in metaphase. तो in which stage of cell division, which stage of cell division the chromosomes are most condensed, तो क्या होगा? मेटाफेज। क्लियर? हाँ जी, नहीं टीलोफेज तो हो ही नहीं सकता है दोस्तों। 28 का 2 होगा, मेटाफेज स्टेज मोस्ट कंडेंस्ड, ठीक है। टीलोफेज में तो बेटा डिकंडेंस्ड हो जाते हैं, उल्टा। अब आ जाते हैं what happens during growth of a cell. पहली बात तो ये के आई, के आई लिखा हुआ है, ये क्या है? K I is what? Karyoplasmic index, karyoplasmic index है, कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स है। What happens during growth of a cell, है ना, वो कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स समझते हो क्या होता है? ये शो करता है volume of nucleus and volume of cytoplasm को शो करता है। It shows the volume of nucleus and the volume of the cytoplasm. It shows the volume of nucleus and the volume of cytoplasm. What happens during the growth of the cell? जब एक सेल ग्रो करती है, है ना, जब एक सेल ग्रो करती है तो क्या होता है? जब एक सेल ग्रो करेगी तो वो क्या करेगी? डिवाइड करेगी, ग्रो करके डिवाइड करेगी, तो उसका के आई जो होता है वो, अ, क्या हो सकता है? एक के आई जो होता है वो डिस्टर्ब हो जाता है। के आई क्या हो जाता है? डिस्टर्ब। और के आई डिस्टर्ब हो जाता है तो इसका मतलब क्या हो जाता है? वो डिक्रीज हो जाता है। What happens during growth of a cell? Cell की ग्रोथ के वक्त में क्या होगा? हमेशा के आई जो होता है वो दोस्तों क्या हो जाता है? डिक्रीज हो जाता है, है ना। के आई जो होता है वो क्या हो जाता है? डिक्रीज हो जाता है। हाँ, कुछ लोगों ने सही आंसर दिया है, अशोक ने सही आंसर दिया है, है ना।
Yes, Ki will decrease. जब सेल ग्रोथ होगी तो के आई डिक्रीज। के आई क्या है? कैरियोप्लाज्मिक इंडेक्स है, it is the volume of nucleus to the volume of cytoplasm, है ना। Ki is equal to V N upon V C, volume of nucleus and volume of cytoplasm. Each chromosome composed of how many chromatid in? Each chromosome composed of one chromatid in. वो पूछा है हर एक क्रोमोसोम के अंदर वन क्रोमेटिड किसमें होगा। अच्छा चलो, पहले अपन ने क्या किया था बेटा, एनाफेज वन के अंदर क्या किया था, टू क्रोमेटिड थे, ये तो होगा नहीं। एनाफेज वन के अंदर हमने किया था कि सेंट्रोमियर डिवाइड नहीं होता है, तो सेंट्रोमियर डिवाइड नहीं होता है तो it will be having how many chromatid, two chromatid, because dyad will move towards the poles, dyad will move towards the poles, right. अब एनाफेज टू के अंदर क्या हो जाएगा, सेंट्रोमियर क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा, और सेंट्रोमियर डिवाइड हो जाएगा तो एनाफेज वन में टू क्रोमेटिड थे, एनाफेज वन के अंदर टू क्रोमेटिड है, तो यहाँ पर तो सेंट्रोमियर और डिवाइड हो जाएगा, तो यहाँ पर each chromosome composed of one chromatid किसमें होगा, एनाफेज टू के अंदर होगा। याद रखना एनाफेज वन के अंदर, ऐसे याद रखो, एनाफेज वन के अंदर each chromosome is having two chromatid, each chromosome is having two chromatid, while in the case of the anaphase, uh, two, one chromatid. Anaphase two के अंदर क्योंकि सेंट्रोमियर डिवाइड हो गया है, तो सेंट्रोमियर डिवाइड हो गया है तो वन क्रोमेटिड ही होगा, क्योंकि फोर सेल्स बन रही है और वन क्रोमेटिड होगा। तो होप सो कि आज के क्वेश्चंस आप लोगों को अच्छे लगे होंगे। यदि अच्छे लगे हो तो एक बार जल्दी से एक बार फायर वाला इमोजी, जल्दी से आग वाला इमोजी अच्छे लगे। चलो होप सो कि आपके कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर हुए होंगे। देखिए क्वेश्चंस को करना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, कॉन्सेप्ट्स तक जाना इंपॉर्टेंट है, ताकि इस तरीके का कभी भी कोई क्वेश्चन आ जाए। देखो ना, एनाफेज वन, एनाफेज टू, कभी भी इस तरीके के क्वेश्चन आ जाए तो घबराने की बात नहीं है। एक बार आपने क्वेश्चन अपने हाथ से निकाल दिया तो आपको कभी भी लाइफ लॉन्ग दिक्कत नहीं आएगी। क्लियर है? सो, आज हम लोग छः बजे मिले थे, कल भी हम लोग छः बजे मिलेंगे, शाम छः बजे sharp, be, be bound to time, छः बजे बिल्कुल शार्प मिलेंगे हम लोग। और कल ही हम लोग नेक्स्ट वीक का जो अपकमिंग जो वीक है उसका स्केड्यूल भी हम लोग आपको देंगे, है ना। तो इसी तरीके से बने रहिए और हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब भी करें और जितने भी जो वीडियोस वगैरह और लाइव सेशन के जो लिंक्स होते हैं उनको ज़रूर शेयर कीजिए अपने अपने ग्रुप के अंदर, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इन फ्री लाइव क्लासेस का जो neet fatafat एमसीक्यू की जो सीरीज़ है उसका बेनिफिट मिल सके। सो थैंक्स अ लॉट दोस्तों, अलविदा देते हैं आज, कल मिलेंगे शाम को ठीक छः बजे। थैंक यू, आज के लिए इतना ही।